Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Ooplar guru पे। बात कर रहे हैं यहाँ पे Patliputra UNIVERSITY के स्टूडेंट्स की। स्टूडेंट्स आपको बता दें कि बहुत ही लेटेस्ट अपडेट्स यहाँ पे निकल के आए हुए हैं Patliputra UNIVERSITY से। जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे पार्ट वन और पार्ट टू का रिजल्ट्स का वेट कर रहे थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आज आपके एग्जामिनेशन कंट्रोलर महेश मंडल द्वारा जारी की गई है फाइनली। तो स्टूडेंट्स आज आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप सेशन अठारह, अगर आप सेशन यहाँ पे बीस तेईस के हैं या फिर सेशन आप उन्नीस बाईस के हैं, बहुत तीन महीने से एग्जाम्स देके बैठे हुए हैं सभी स्टूडेंट्स, तो सभी को आज बता दें बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है आज ये का आपके रिजल्ट्स के को लेकर के। तो, लेकिन वीडियो के आगे बढ़ाएं उससे पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल पे Patliputra UNIVERSITY से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। नहीं जुड़े हुए अभी तक तो जुड़ जाए, नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर ले चैनल को, और वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें अभी के अभी। आगे बढ़ते हैं और सीधा सबसे पहले तो आपको ये बता दें, तीन महीने से आप लोग एग्जाम दे के बैठे हुए थे और अभी तक आप लोग का रिजल्ट जारी नहीं किया गया था। लेकिन अभी तक आपको बता दें स्टूडेंट्स कि अभी तक आपके महेश मंडल के द्वारा, जो कि आपके एग्जामिनेशन कंट्रोलर है, हमारे एग्जामिनेशन कंट्रोलर हैं, उनके द्वारा अभी तक कहा जा रहा था कि यहाँ पे फेब में जारी कर दिया जाएगा, यानी कि फरवरी में जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मार्च तक कहा गया है, लेकिन यहाँ पे एक बार फिर से एक नई स्टेटमेंट निकल के आई हुई है, जैसा कि आप लोग को यहाँ पे दिखाना चाहेंगे एकदम यहाँ पे, जैसा कि आप लोग यहाँ पे सामने देख सकते हैं। सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे अपने सामने यहाँ पे देख सकते हैं, Patliputra University PPU द्वारा यूजी पार्ट वन और पार्ट टू का रिजल्ट होली होली से पहले प्रकाशित कर दिया जाएगा by doctor Mahesh Mandal, controller of examinations. देख रहे हैं ऑफिशियली नोटिस जारी कर दिया गया है Patliputra University PPU के द्वारा, डॉक्टर महेश मंडल के द्वारा। तो स्टूडेंट्स आपको बता रहे हैं कि देखते हैं रिजल्ट जो है आपका, जैसे कि एक्सपेक्टेड डेट फोर्टीन्थ को है, यानी चौदह तारीख को मंडे पड़ता है, और मंडे को आप लोग को आप लोग का शाम का रिजल्ट जो है यहाँ पे एक्सपेक्टेड डेट यहाँ पे बताया जा रहा है। और फाइनली यहाँ पे महेश मंडल के द्वारा जो नोटिस आया हुआ है आपके एग्जामिनेशन के कंट्रोलर के द्वारा दोनों पार्ट का, यानी पार्ट वन और पार्ट टू दोनों रिजल्ट्स का। हालांकि रिजल्ट्स का रिजल्ट्स लेट होने का कारण आप सभी स्टूडेंट्स को पता है, वो है ओ एम आर शीट्स में हो रही भारी गलतियाँ। आप लोग को पता है कि आपकी जो कॉपीज़ हैं वो चेक हो चुके हैं, लेकिन अभी भी कुछ जो कॉपीज़ हैं, जैसा कि आप लोग को पता है कि कुछ जो यहाँ पे करेक्शंस किए गए हैं, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर ये सारी भरने में गलती कर दी है। आप लोग को ओ एम आर शीट्स पे एग्ज़ाम हुआ है, तो ओ एम आर शीट्स में होता क्या है कि आपका एग्ज़ाम में आपका एग्ज़ाम तो वहाँ पे ईजी हो जाता है, क्योंकि आपको चार आंसर, चार आंसर में से एक आंसर ही यहाँ पे टिक करना होता है। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट है जिसको जिसने एक आंसर टिक कर दिया, लेकिन बाद में उसे पता चलता है कि ये आंसर तो मैंने गलत टिक कर दिया, लेकिन अब वो कुछ कर नहीं सकता, तो वो जो सही वाला आंसर होता है वो वो भी टिक कर देता है, यानी कि चार में से दो उसने कलर कर दिए। तो ऐसे में जो जब चेकिंग होती है तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो आपका कंप्यूटर है, जो मशीन है, वो रिजेक्ट कर देता है आपके आंसर्स को, तो आपका जो पूरा शीट है उसको मैनुअली चेक किया जा रहा है, तो इसमें थोड़ा सा वक्त लग सकता है। हालांकि फाइनल डेट जो है उसको दोबारा से जारी कर दिया गया है। पार्ट वन और पार्ट टू दोनों के स्टूडेंट्स को यहाँ पे दोबारा से इन्फॉर्म कर दिया जाए, जो भी अट्ठारह यहाँ पे, जो भी यहाँ पे उन्नीस बाईस के स्टूडेंट्स हैं और जो भी यहाँ पे बीस तेईस के स्टूडेंट्स हैं। अगर आप लोग के पास कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछ सकते हैं। अगर आपने भी कुछ करेक्शन किया हुआ है और अगर आप लोग भी सोच रहे हैं जब से एग्ज़ाम दे के आए हैं तब से बहुत स्टूडेंट सोचते भी हैं कि इस क्या पता क्या पता ये छूट गया हो, क्या पता वो छूट गया हो, क्या पता हमने भी कुछ गलती कर दी हो। अगर ऐसा लगता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, या फिर इसके अलावा भी अगर कुछ भी आपके पास क्वेश्चन है रिजल्ट से रिलेटेड, आपके एडमिशन से रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन है आपके पास, आप लोग ज़रूर पूछ सकते हैं। Patliputra UNIVERSITY से रिलेटेड कोई भी आपके पास क्वेश्चन है आप ज़रूर पूछ सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में, और वीडियो लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट पे आप लोग बिल्कुल पूछ सकते हैं वीडियो। और एक चीज़ और सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि आप हमारे Telegram ग्रुप को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लें और हमारे WhatsApp ग्रुप को भी। तो दोनों का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और क्यों ज्वाइन करना है तो आपको बता दें कि सभी चीज़ों की आपका रिजल्ट आ चुका, ऑलमोस्ट एक वीक को, एक वीक आपको और इंतज़ार करना है। उसके बाद जो एग्ज़ाम आपकी जो पढ़ाई है वो वापस से स्टार्ट हो जाएगी, नोटिस जारी होना स्टार्ट हो जाएंगे आपके यहाँ पे जो भी चीज़ें आपके क्लासरूम में स्टार्ट हो जाएगी, सभी के सभी अपडेट्स आपको सबसे पहले यहाँ पे वहाँ पे मिलते रहेंगे। आपके क्लासमेट्स, हज़ारों क्लासमेट्स वहाँ पे आपके जुड़े हुए हैं, तो आप भी जल्दी से ज्वाइन कर लें ताकि कोई भी अपडेट आपके कॉलेज का आपसे मिस ना हो। आपके हज़ारों क्लासमेट्स वहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो आप भी ज्वाइन कर लें जल्दी और सभी अपडेट्स लेते रहें एकदम टाइम पर। दोनों का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। WhatsApp का भी, हालांकि WhatsApp में एक बार चेक कर सकते हैं, WhatsApp में दो ढाई सौ स्टूडेंट होते हैं। सबसे ज़्यादा स्टूडेंट आपको यहाँ पे Telegram पे देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि WhatsApp पे ज़्यादा यहाँ पे एक WhatsApp ग्रुप में ज़्यादा यहाँ पे लोग आ नहीं सकते, दो ढाई सौ स्टूडेंट से ज़्यादा उसका क्षमता जो होती है वो नहीं होती एक WhatsApp ग्रुप की। तो दोनों एक बार चेक कर लें, अगर आपको WhatsApp में जगह मिलती है तो ठीक है, वरना आप Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। कोई क्वेश्चन है दोबारा रिपीट कर रहे हैं, कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट में। मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट अपडेट के साथ। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें अभी के अभी। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जो भी यूनिवर्सिटी के द्वारा, आपके Patliputra UNIVERSITY के द्वारा जारी किया जाता है। और स्टूडेंट्स आप सभी को बता दें कि अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी ज़रूर जुड़ जाए। नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को, ताकि कोई भी अपडेट आपसे कभी मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।